नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं सर्दियों में डायबिटीज़ को कंट्रोल कर ब्लड शुगर लेवल को ठीक करेंगी ये पत्तियाँ। सर्दियों का मौसम दस्तक दे चुका है। इस मौसम में अगर आप डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए सही आहार की तलाश में हैं तो यह वीडियो आपके लिए मददगार साबित हो सकता है। सर्दियाँ आपके लिए बहुत सारी मौसमी सब्जियों और फल का उपहार लेकर आती है, जो आपकी सेहत के लिए कई मायनों में फ़ायदेमंद होते हैं। मधुमेह के रोगियों को अपने आहार का खास ध्यान रखना होता है, क्योंकि ब्लड में इंसुलिन का प्रसार और ब्लड शुगर लेवल काफ़ी हद तक आपके आहार पर निर्भर करता है। डायबिटीज़ या मधुमेह दो तरह का होता है, टाइप वन डायबिटीज़ और टाइप टू डायबिटीज़। पहले तरह का डायबिटीज़, जिसे मधुमेह मेलिटिस टाइप वन भी कहा जाता है, में पर्याप्त इंसुलिन का उत्पादन नहीं होता। इंसुलिन की कमी के चलते ब्लड शुगर बढ़ जाता है। वहीं टाइप टू डायबिटीज़ अपर्याप्त इंसुलिन उत्पादन के चलते होती है। इन दोनों तरह की डायबिटीज़ के लक्षण लगभग एक से होते हैं। चलिए अब रुख करते हैं सर्दियों में कैसे आप कंट्रोल कर सकते हैं डायबिटीज़ और मधुमेह जैसे रोगों को। मधुमेह जैसे रोगों को सर्दियों का सेब कहा जाने वाला अमरूद डायबिटीज़ के रोगियों के लिए फ़ायदेमंद होता है। इसके साथ ही अमरूद का ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है, जो इसे मधुमेह के रोगियों के लिए अच्छा विकल्प बनाता है। अमरूद फाइबर से भरपूर होता है तो यह पचने में भी समय लगाता है, इससे अचानक से ब्लड शुगर लेवल नहीं बढ़ता। अमरूद की पत्तियों में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं तो अगर आप अमरूद की पत्ती की चाय को अपने आहार में शामिल कर सकते हैं तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। अमरूद विटामिन सी और पोटेशियम से भरपूर होता है, जो कि टाइप टू डायबिटीज़ और प्री डायबिटिक के लिए अच्छा है। सर्दियों में अगर आप अमरूद की पत्तियों की चाय को आहार में शामिल कर लें तो सोने पर सुहागे वाली बात होगी। ये शरीर के पीएच लेवल के संतुलित बनाने में मददगार साबित होगी। इससे मेटाबॉलिज्म बेहतर होता है। तो कुल मिलाकर हाई ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने में आपके लिए अमरूद की पत्तियों की चाय लाभकारी सिद्ध होगी। अमरूद की चाय बनाने के लिए आपको एक कप पानी में साफ अमरूद की पत्तियों को अच्छी तरह से उबालना है। इन पत्तियों को आप डालें तो ये अवश्य ध्यान रखिए कि पत्तियों को आप अच्छे पानी से अवश्य धो लें और आप इस चाय को गर्मा गर्म ही पिएं। ऐसा करने से आपको फायदा हो सकता है।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।